नमस्कार साथियों, मैं जेपी डांडिया आप सभी का मेरे YouTube channel Dandia electrical study में एक बार फिर से स्वागत करता हूं। दोस्तों, अपना जो Electrical Theory का सिलेबस चल रहा है उसमें पिछले वीडियो में फ्यूज और फ्यूज के प्रकार चल रहे थे, जिसमें आप लोगों ने फ्यूज के प्रकारों में किटकैट फ्यूज के बारे में पूरी अच्छी जानकारी प्राप्त की। और दोस्तों उसी फ्यूज के प्रकार के टॉपिक को जारी रखते हुए, ठीक है, आज के इस टॉपिक में पढ़ेंगे, आज के इस वीडियो में देखेंगे कार्ट्रिज फ्यूज क्या होता है। दोस्तों कार्ट्रिज फ्यूज का ही सबसे बड़ा रोल होता है। कार्ट्रिज फ्यूज कितना इंपॉर्टेंट है, कहाँ प्रयोग किया जाता है, कितनी इसकी रेटिंग होती है, इसका फ्यूजिंग फैक्टर का मान क्या होता है और कितने प्रकार के होते हैं, आज इस पूरे वीडियो में देखते हैं कार्ट्रिज फ्यूज क्या होता है। तो चलिए दोस्तों पढ़ते हैं कार्ट्रिज फ्यूज के बारे में। दोस्तों कार्ट्रिज फ्यूज को हिंदी में कारतूस फ्यूज कहते हैं और कारतूस के बारे में दोस्तों आप लोग जानते हो, कारतूस का मतलब होता है कि एक बार जब प्रयोग में लिया जा सकता है, ले लिया जाता है, उसके बाद में वह कारतूस दोबारा काम में नहीं आता है। उसी प्रकार cartridge fuse use and throw होता है। एक बार काम में ले लिया, फ्यूज उड़ गया, उसके बाद में इस फ्यूज को दोबारा कार्य में नहीं ले सकते। ये सबसे बड़ी अवगुण मान लो या चाहे इसकी विशेषता मान लो। दोस्तों कार्ट्रिज फ्यूज का निर्माण क्यों किया? पुनः तार स्थापन के अवगुणों को दूर करने के लिए, अर्थात उस किटकैट फ्यूज के अवगुण को दूर करने के लिए इस कार्ट्रिज फ्यूज का निर्माण किया गया था। कार्ट्रिज फ्यूज पूर्णतया बंद प्रकार का फ्यूज होता है। अब बंद प्रकार के फ्यूज में और खुले प्रकार के फ्यूज में, अर्ध खुले और अर्ध बंद प्रकार के फ्यूज में क्या अंतर था वो पिछली वीडियो में बता दिया, फिर भी देख लो दोस्तों। बंद प्रकार का फ्यूज वो होता है जिसमें फ्यूज वायर, फ्यूज घटक वातावरण के संपर्क में नहीं हो, वायु के संपर्क में नहीं आए, पूर्णतया बंद प्रकार का फ्यूज होता है। अब इसकी संरचना देख लेते हैं। देखो देखो दोस्तों, कार्ट्रिज फ्यूज कम क्षमता के जो कार्ट्रिज फ्यूज होते हैं वो कांच की ट्यूब होती है और अंदर से निर्वात होते हैं, और अधिक क्षमता के जो फ्यूज होते हैं वो सिरामिक या पोर्सिलेन के बने होते हैं, अंदर क्वार्ट्ज का पाउडर भरा होता है। इसलिए दोस्तों इसी विशेषता के आधार पर कार्ट्रिज फ्यूज को दो भागों में विभाजित किया जाता है। अब दो भाग होते कौन कौन से हैं वो देख लो। एक तो होता है लो रप्चरिंग। देखो कार्ट्रिज फ्यूज के दो भाग दो भाग होते हैं। एक तो होता है एल आर सी और एक होता है H R C. Low rupturing Low rupturing capacity fuse और एक होता है हाई रैप्चरिंग कैपेसिटी फ्यूज। ये होते हैं, इसको हिंदी में कहते हैं ऊपर वाले को। देखो लो रैप्चरिंग लघु विदारण क्षमता फ्यूज, ये कौन सा था? लघु विदारण क्षमता फ्यूज। और ये उच्च विदारण क्षमता फ्यूज, फ्यूज को हिंदी में संकलक कहते हैं। ये तो थी दोस्तों इस फ्यूज की कैटेगरी किसके आधार पर, मतलब कि कार्य करने के आधार पर, रेटिंग के आधार पर, लो वोल्टेज के आधार पर। अब दोस्तों कार्ट्रिज फ्यूज मैंने आपको शुरू में बताया कि फ्यूजों को दो प्रकार से विभाजित किया जाता है, एक तो वोल्टेज के आधार पर और एक बनावट के आधार पर। बनावट के आधार पर यह कौन सा था? ये पूर्णतः बंद प्रकार का फ्यूज है। और वोल्टेज के आधार पर दोस्तों ये Low Voltage fuse भी होता है और हाई वोल्टेज फ्यूज भी होता है, अर्थात उच्च वोल्टेज पर भी कार्य करने वाला होता है और निम्न वोल्टेज पर भी कार्य करने वाला होता है। वो इसकी कैटेगरी के आधार पर निर्भर करता है। ठीक है, अब देखते हैं कि लो कैटेगरी फ्यूज के अंदर इस प्रकार के फ्यूज में कितने विभाजित होते हैं और हाई वोल्टेज के आधार पर ये फ्यूज कितने भागों में विभाजित होता है। तो दोस्तों ये LRC low rupturing capacity fuse की बात करें सबसे पहले तो इस फ्यूज को दो भागों में विभाजित किया जाता है। फिर करेंगे कि हाई रैप्चरिंग कैपेसिटी फ्यूज, इसको तीन भागों में विभाजित किया जाता है। तो दोस्तों कि एचआरसी फ्यूज तीन भागों में और एलआरसी फ्यूज दो भागों में, कुल मिला के पांच फ्यूज हो चुके हैं। दोस्तों कार्ट्रिज फ्यूज का वर्गीकरण पांच प्रकार से किया जाएगा, जो कि परीक्षा में हर प्रकार के प्रश्न का एक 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 प्रश्न पूछा जाता है और बड़ा ही इंपॉर्टेंट है। क्यों, कब, कैसे इसका प्रयोग करते हैं, कहाँ कहाँ इनका प्रयोग करते हैं, इसकी विदारण क्षमता क्या होती है। दोस्तों विदारण क्षमता, ये क्रियांत फैक्टर, फ्यूजिंग फैक्टर, ये पिछले वीडियो में आप मैंने पढ़ा दिया है। तो दोस्तों इस फ्यूज को पढ़ने से पहले यदि आपने पिछला वीडियो नहीं देखा है, फ्यूज के वर्गीकरण को अच्छी तरह से समझने के लिए, फ्यूज के प्रकार को अच्छी तरह से समझने के लिए आप एक बार पिछला वीडियो अवश्य देख लें, ताकि आपको कार्ट्रिज फ्यूज या एचआरसी फ्यूज या आगे और दूसरे लिक्विड फ्यूज आएंगे उनके बारे में अच्छी तरह से जानकारी प्राप्त हो जाए। तो चलिए दोस्तों आज पढ़ते हैं इस LRC fuse, low rupturing capacity cartridge fuse. ये कौन सा है? कार्ट्रिज फ्यूज है। ये दोस्तों लो वोल्टेज पर कार्य करने वाला होता है, ठीक है, और ये उच्च वोल्टेज पर कार्य करने वाला होता है, इसलिए कहते हैं कार्ट्रिज फ्यूज। दो फ्यूज होते हैं, ये हाई वोल्टेज पर, ये लो वोल्टेज पर, इसलिए ये लो वोल्टेज पर भी काम करता है और हाई वोल्टेज पर भी काम करता है। लो वोल्टेज ये आता है कि लघु विदारण क्षमता फ्यूज दो भागों में विभाजित किया जाता है। वो दो भाग देख लो कौन कौन से होते हैं। नंबर एक, Ferrule type cartridge fuse. एक तो आ गया फेरुल टाइप कार्ट्रिज फ्यूज एक, और दूसरा दूसरा देखो फेरुल टाइप के बाद जो फ्यूज आता है फेरुल कॉन्टैक्ट या फेरुल संपर्क या फिर आता है, इसको फेरुल टाइप की जगह फेरुल कॉन्टैक्ट भी बोलते हैं, क्योंकि किताबों में कॉन्टैक्ट भी आता है और ये फेरुल टाइप भी आता है। एक तो आ गया ये फेरुल कॉन्टैक्ट, दूसरा आता है डाइज्ड प्रकार का, जिसको डी प्रकार हिंदी में शुद्ध हिंदी अपन शॉर्टकट में बोलते हैं तो डी टाइप का कार्ट्रिज फ्यूज होता है, जिसको बोलते हैं Diazed Diazed screw type. दो आ गए, ठीक है। तो दोस्तों इन दोनों में से कौन से आ गए, L R C fuse. S R C पढ़ेंगे बाद में। एल आर सी फ्यूज में एक तो फेरुल कॉन्टैक्ट कार्ट्रिज फ्यूज आ गया, दूसरा diazed screw type cartridge fuse आ गया। दोनों के बारे में देखते हैं दोस्तों, दोनों के दोनों बड़े ही इंपॉर्टेंट फ्यूज हैं, ठीक है। ये लघु अपने लघु विदारण क्षमता में आते हैं, Low Voltage fuse होते हैं। अब इन दोनों की बात की जाए तो डाइज्ड प्रकार फेरुल प्रकार के कॉन्टैक्ट फ्यूज की संरचना कैसी होती है। अब देखो फेरुल कॉन्टैक्ट फ्यूज की बात करें दोस्तों तो कांच की तो इसकी बॉडी होती है, जो ट्यूब होती है, मैं चित्र बना के दिखाता हूँ आपको। देखो ये तो था इसका, ये ये तो कांच का है, कांच की इसकी ट्यूब है, दोनों तरफ तांबे के कैप लगे होते हैं, तांबे या ब्रास के, कभी कभी ब्रास की बात है, तांबा या ब्रास, ब्रास का मतलब पीतल के होते हैं। ये किसकी है, कांच की। आगे ये कांच की, और ये एंड कैप जिसको बोलते हैं एंड कैप, एंड कैप बोलते हैं। बीच के अंदर जो तार होता है देखो दोस्तों, ये ये फ्यूज घटक बोलते हैं जिसको, ये फ्यूज घटक होता है जिसको फ्यूज एलिमेंट बोलते हैं, फ्यूज घटक या फ्यूज एलिमेंट, फ्यूज वायर एक ही बात है, फ्यूज वायर और अंदर से निर्वात, अंदर से क्या है, निर्वात है। ये इसके एंड कैप है, तो बस और कुछ नहीं इसके अंदर, इतना ही होता है। फ्यूज घटक अंदर से वैक्यूम होता है, और ये यहां से जो फ्यूज तार लगा रखा है ये यहां से सोल्डर होता है। ये ये तो था इसका चित्र कौन से का, ये फेरुल कॉन्टैक्ट कार्ट्रिज फ्यूज के बारे में है। अब देखो दोस्तों ये लो वोल्टेज पर कार्य करने वाला फ्यूज है। दूसरी बात देखा जाए तो इस एलआरसी फ्यूज कौन से की लो वोल्टेज पर कार्य करने वाले फ्यूज की विदारण क्षमता 50 एमवीए होती है। देखना 50 केवी होती है, कितनी, 50 किलो वोल्ट तक होती है ये इसकी विदारण क्षमता। लिख देता हूं मैं, विदारण क्षमता 50 किलो एम्पियर तक। एक तो याद रखना, विदारण क्षमता 50 किलो एम्पियर तक। ये फ्यूज, ठीक है ना, कौन से फ्यूज, ये फ्यूज 25 मिली एम्पियर से लेकर, कौन से 25 मिली एम्पियर से लेकर, लिख लो, ये फ्यूज कौन से Ferrule Contact fuse 25 milli ampere से 32 एम्पियर तक होते हैं। कहां से? 25 मिली एम्पियर से 32 एम्पियर तक ये फ्यूज होते हैं। और इस फ्यूज की करंट रेटिंग की बात की जाए, ये रेटिंग होती है ना, ये रेटिंग होती है 25 मिली एम्पियर से 32 मिली एम्पियर तक। इसके एंड कैप, जो एंड कैप इसके ऊपर ही लिखी होती है, एंड कैप पर लिखी होती है, एंड कैप पर इसकी रेटिंग अंकित होती है। और कुछ नहीं ज्यादा इसके अंदर, बस कुछ नहीं। आप देखोगे कहाँ है सबसे अधिक ये फ्यूज कहाँ प्रयोग होते हैं, सबसे अधिक ये फ्यूज इलेक्ट्रॉनिक क्षेत्र में, इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों में, इलेक्ट्रॉनिक इंस्ट्रूमेंटों में, उनकी सुरक्षा करने, इलेक्ट्रॉनिक सर्किटों में उनकी सुरक्षा करने के लिए इस Ferrule Contact Fuse का प्रयोग आपने देखा होगा ना कि कांच की ट्यूब, छोटा सा फ्यूज आपको दिखाता हूँ, ये बोर्ड पे आपको यहाँ दिख रहा है ना, ये ऐसा होता है। आप लोगों को ये कहाँ होता है, ये एक होल्डर होता है, लिंक होता है, लिंक के अंदर डाल के फिर उसको वापस लगा दिया जाता है। बस यही इसका उपयोग होता है। फ्यूज सॉकेट के अंदर इसे Ferrule Contact Fuse को लगा जाता है। अब बात करते हैं फ्यूज घटक कौन से के, L R C low rupturing capacity fuse का फ्यूज घटक किस धातु से बना होता है, ठीक है। अब उसकी बात की जाए, देखो कोई और अधिक देखिए इसकी बात की जाए तो दोस्तों आता है इसका फ्यूजिंग फैक्टर। फ्यूजिंग फैक्टर की बात की जाए तो इसका 1.1 से 1.4 तक होता है, याद रखना बात, 1.1 से 1.4 तक होता है। दूसरी सबसे बड़ी विशेषता इस फ्यूज की, इसमें आग लगने की कोई संभावना नहीं होती है, ऑपरेटर को झटका लगने की कोई संभावना नहीं होती है, फिक्स मान के फ्यूज होते हैं। जो फ्यूज सॉकेट में जिस, जैसे कि 5 एम्पियर का फ्यूज आता है और 5 एम्पियर का सॉकेट है तो उसमें 5 ही एम्पियर का सॉकेट या फ्यूज स्थापित किया जा सकता है, किसी दूसरे फ्यूज का प्रयोग नहीं कर सकते। ये फिक्स मान के आते हैं, 5 एम्पियर का तो 5 एम्पियर के मिलेंगे। लेकिन सबसे बड़ा अवगुण क्या है कि ये फ्यूज जल जाने या उलट जाने पर, मेल्ट हो जाने पर पूरा फ्यूज दूसरा लगाना पड़ता है। अब इसका fusing fuse wire, fuse wire या हिंदी में कहते हैं फ्यूज घटक, NIMI भाषा में क्या है, फ्यूज घटक होता है। किसका होता है, तांबा, प्लस टिन से निर्मित होता है। मिश्र धातु होती है तांबा प्लस टिन की होती है। तांबा होता है तिरसठ परसेंट और टिन होता है सैंतीस परसेंट। बस। जैसे स्टेबलाइजर आता है, कोई इलेक्ट्रॉनिक इंस्ट्रूमेंट आते हैं, इलेक्ट्रॉनिक रिले आते हैं, कंप्यूटर आता है और बाकी छोटे छोटे टेप, डीवीडी, रेडियो आते हैं, उनमें जो फ्यूज करते हैं छोटे छोटे शीशे के होते हैं, बाहर दो कैप लगे होते हैं, या आप जो बोर्ड पे देख रहे हो, सब के सब क्या है, ये सिर्फ फेरुल कॉन्टैक्ट कार्ट्रिज फ्यूज ही होते हैं। दूसरा फ्यूज आता है डी डाइज्ड फ्यूज, डाइज्ड कारतूस फ्यूज। अब ये भी कौन सा आता है, देखो वही कैटेगरी आ गई। मैंने आपको शुरू में कैटेगरी दो बताई थी कि फ्यूज की कैटेगरी दो होती हैं, दो भागों में विभाजित होता है, एक होता है वोल्टेज के आधार पर, दूसरा होता है बनावट के आधार पर। बनावट के आधार पर दोस्तों ये फिर बात आ गई, ये पूर्णतया बंद प्रकार का फ्यूज होता है, ठीक है। और ये वोल्टेज के आधार पर देखा जाए दोस्तों तो ये फ्यूज लो कैटेगरी का लो वोल्टेज के ऊपर कार्य करने वाला फ्यूज होता है, लो क्षमता प्रकार का फ्यूज होता है। इसकी क्षमता देखो, उच्च विदारण क्षमता के फ्यूज बाद में पढ़ेंगे, लघु विदारण क्षमता होती है। मैंने उस पिछले फ्यूज में बताया था कि इसकी विदारण क्षमता कितनी होती है, विदारण क्षमता रैप्चरिंग कैपेसिटी बोलते हैं जिसको, विदारण क्षमता रैप्चरिंग कैपेसिटी कितनी है, 50 किलो एम्पियर, ठीक है। रैप्चरिंग कैपेसिटी होती क्या है, फ्यूज दोष को कितनी देर तक सहन कर लेता है, मतलब कि परिपथ में अति उच्च धारा प्रवाहित होने पर फ्यूज में दोष उत्पन्न होता है, कौन सा, कि फ्यूज उड़ने का, कि ओवरलोड या शॉर्ट सर्किट के कारण जो धारा उत्पन्न हुई उसको सर्किट या किसी उपकरण को बिना नुकसान पहुंचाए कितनी देर तक सहन कर लेता है और कितनी एम्पियर तक उसको सहन करने की क्षमता रखता है, वो तो होती है 50 किलो एम्पियर तक के सर्किट में यदि उच्च धारा का मान होता है, 50 किलो एम्पियर तक के उच्च धारा का मान होता है, वहां तक ये फ्यूज बिना परिपथ को नुकसान हुए सहन कर सकता है कुछ समय के लिए। उसके बाद यदि नुकसान होता है तो इंस्ट्रूमेंट को जलने से बचाने के लिए इंस्ट्रूमेंट में नुकसान होने से पहले ही फ्यूज उड़ जाता है और परिपथ की सुरक्षा कर लेता है, इंस्ट्रूमेंट की सुरक्षा कर लेता है। ये तो थी दोस्तों इसकी बात। अब देखो इसके बात करते हैं, इसकी आकृति कैसी होती है। इसकी आकृति बोतल जैसी होती है, इसकी आकृति बोतल जैसी होती है। बोतल, बोतल जैसी मतलब कि ये मैं आपको चित्र बना के दिखाता हूँ, कुछ ऐसा, ये ऐसा, ठीक है ना, बोतल की आकृति ये, ये मतलब कि नीचे से कुछ हल्का होता है, डाई में कुछ कम होता है, ऊपर से कुछ अधिक होता है, और उसी प्रकार से ये यहाँ पे होता है। देखो इसको बंद होता है यहाँ से ऐसे, ये, और ये फ्यूज घटक होता है। किसका है ये? पोर्सलिन का। ट्यूब किसकी है? पोर्सलिन की। फ्यूज घटक पिछले में बताया कि लो वोल्टेज पर कार्य करने वाले कार्ट्रिज फ्यूज का फ्यूज घटक तांबा प्लस टिन का होता है, जिसमें तांबा तिरसठ परसेंट होता है, टिन सैंतीस परसेंट होता है। ये फ्यूज घटक है, ये पोर्सलिन की है। और उसके बाद देखा जाए इसके अंदर क्या भरा है? क्वार्ट्ज का पाउडर, रासायनिक पदार्थ, रासायनिक पदार्थ जिसमें सिलिका सैंड, जिसको फिलिंग पाउडर के नाम से जानते हैं, वैसे क्वार्ट्ज का पाउडर ये भरा होता है, क्वार्ट्ज का पाउडर। और क्वार्ट्ज के पाउडर की यदि बात की जाए तो नहीं होता है तो सिलिका सैंड, और सिलिका सैंड की यदि बात नहीं की जाए तो वैसे अपने जो आसपास की रेत होती है वो डाल देते हैं इसके अंदर। उसमें क्या होता है देखो, ये जब चिंगारी पैदा होती है, फ्यूज उड़ता है, चिंगारी पैदा होती है, तो उसको चिंगारी को बुझाने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है बस, और इसका ज़्यादा बड़ा रोल नहीं है। उसके बाद में आता है कुछ एक छोटी सी युक्ति और होती है, ये ब्रेकिंग इंडिकेशन होता है, ब्रेक इंडिकेशन, ये होता है ब्रेक इंडिकेशन। और ये ऊपर दो कॉन्टेक्ट बिंदु होते हैं, ये ऐसे, और एक ये होता है। इसका होल्डर, आपको ये होल्डर दिख रहा है, फ्यूज दिख रहा है, इसको बोलते हैं डी प्रकार का कार्ट्रिज फ्यूज होता है। होल्डर दिख रहा है, इस होल्डर के अंदर फ्यूज को डालकर बेस के अंदर इसका आधार होता है, उसके अंदर स्क्रू की तरह कस दिया जाता है, और यदि फ्यूज उड़ जाता है तो पूरे फ्यूज को बाहर निकाल के फेंक देते हैं और दूसरे प्रकार का फ्यूज ले आते हैं। दोस्तों एक चीज आती है, इसकी बॉडी पर यह लिखा नहीं होता है कि कितने एम्पियर का कार्ट्रिज फ्यूज होता है। ये सिर्फ इसके ऊपर यहाँ कुछ रंग लगा देते हैं, कुछ कलर की एक पॉइंट लगा देते हैं, उस पॉइंट के आधार पर कार्ट्रिज फ्यूज की रेटिंग का पता किया जाता है। ठीक है, वो बताएंगे कि कलर किस कलर के आधार पर इसका रेटिंग कितनी होती है। ये तो थे इसमें फिलिंग ये अपना इस डी प्रकार के शॉर्टकट में बोलते हैं डी प्रकार का कार्ट्रिज फ्यूज होता है। ठीक है, अब बात करते हैं, ये स्क्रू की भांति कसकर प्रयोग करते हैं, इसलिए कहते हैं इसको diazed fuse, diazed screw fuse, sorry diazed screw fuse, Diazed screw type cartridge fuse होता है। अब दोस्तों डाइज्ड स्क्रू कार्ट्रिज फ्यूज को दो भागों में विभाजित किया जाता है। बस यही देखना है कि दो भाग कौन कौन से होते हैं। इसको भी दो भागों में विभाजित किया जाता है। एक तो देखो दो भाग कौन कौन से होते हैं, एक होता है त्वरित अनुक्रिया प्रकार, त्वरित अनुक्रिया प्रकार, और दूसरा देखो एक तो होता है त्वरित, एक होता है विलंबित अनुक्रिया प्रकार, विलंबित अनुक्रिया प्रकार। दो फ्यूज आते हैं दोस्तों, बाकी कुछ नहीं है। अब इसका प्रयोग, प्रयोग करने के यही डी प्रकार का जो फ्यूज होता है ना, ये यही दो प्रकार, एक छोटे आते हैं और एक आ, कुछ बड़े आते हैं। तो इनके प्रयोग के आधार पर इनको दो नामों से जाना जाता है। एक तो होता है सामान्य प्रकार के जो परिपथ होते हैं, हल्के भार होते हैं या लोड के आधार पर कम लोड होता है, कम भार होता है, सामान्य प्रकार का परिपथ होता है, वहाँ त्वरित प्रकार का फ्यूज प्रयोग किया जाता है उनकी सुरक्षा के लिए त्वरित प्रकार का। और जो कुछ मोटर परिपथ होते हैं जिनमें लोड की क्षमता कुछ अधिक होती है या क्षमता कुछ अधिक क्षमता के जो परिपथ होते हैं उनमें, और उच्च प्रेरक परिपथों में जहां भी मोटर परिपथों का मोटर लगाए जाएंगे, जैसे एक मोटर दो मोटर प्रयोग होते हैं, इसलिए कहते हैं उच्च क्षमता के मोटर की सुरक्षा के लिए कौन सा फ्यूज, डाइज्ड स्क्रू टाइप प्रकार का फ्यूज, जो कि कौन सा विलंबित अनुक्रिया प्रकार का फ्यूज प्रयोग किया जाता है। ये तो थे दोस्तों इस डी प्रकार के कार्ट्रिज फ्यूज की बात। और दोस्तों कार्ट्रिज फ्यूज की जब बात की जाती है, ठीक है, कार्ट्रिज फ्यूज की, तो कार्ट्रिज फ्यूज की रेटिंग 1250 एम्पियर तक निर्धारित होती है। वो कौन कौन से आते हैं, 1250 में आते हैं, ये भी आ जाते हैं अपने कार्ट्रिज फ्यूज, और 1250 में उच्च विदारक फ्यूज भी आते हैं जो भी कार्ट्रिज फ्यूज ही होते हैं, लेकिन कार्ट्रिज फ्यूज की क्षमता 1250 एम्पियर तक निर्धारित की जाती है। इसमें दोस्तों प्रकार लिख लेना, ये ये इसका प्रयोग कम लोड के परिपथों में, सामान्य परिपथों में त्वरित अनुक्रिया प्रकार फ्यूज, और प्रेरक प्रकार के परिपथों में जहां मोटरें प्रयोग किए जाते हैं, ट्रांसफार्मर प्रयोग किए जाते हैं छोटे छोटे, और उसके बाद में उच्च जहां लोड का मान अधिक होता है वहां इस विलंबित अनुक्रिया प्रकार डी प्रकार के फ्यूज का प्रयोग किया जाता है। अब दोस्तों वो रंग देख लेते हैं कि यहाँ जो रंग आता है किस रंग के आधार पर इस फ्यूज की क्षमता का मान अंकन होता है। ये फ्यूज दो एम्पियर से, देख लेना, ये फ्यूज दो एम्पियर से बत्तीस एम्पियर रेटिंग के मिलते हैं, ठीक है, सॉरी दो एम्पियर से बत्तीस तो वो था, तिरसठ एम्पियर तक, दो एम्पेयर से तिरसठ एम्पेयर तक, तो इनकी रेटिंग कितनी होगी, दो तिरसठ एम्पेयर तक इनकी रेटिंग होगी है। उसके बाद में उच्च प्रकार के जो उच्च विदारक फ्यूज आएंगे एस आर सी, उनकी होगी बारह सौ पचास एम्पेयर तक। तो ये लो वोल्टेज पर है, इसलिए दो एम्पेयर से तिरसठ एम्पेयर तक इनकी रेटिंग होगी। अब मैं वो आपको नाम बताता हूँ कि यहाँ कौन सा कलर अंकन करें कि इसकी रेटिंग निर्धारित हो जाए कि ये कितने एम्पेयर का फ्यूज है। लिख लेना दोस्तों, गुलाबी कलर, ठीक है ना, गुलाबी कलर दो एम्पेयर, फिर उसके भूरा कलर चार एम्पेयर, हरा कलर छः एम्पेयर, लाल कलर दस एम्पेयर, स्लेटी कलर सोलह एम्पेयर और नीला कलर बीस एम्पेयर और पीला कलर पच्चीस एम्पेयर, काला कलर बत्तीस एम्पेयर और उसके बाद में आता है सफ़ेद कलर, ठीक है ना, सफ़ेद कलर होता है पचास एम्पेयर का कार्ट्रिज फ्यूज। और लास्ट में तांबे जैसा जो कलर आता है, ठीक है, तांबे जैसा जो कलर आता है उसकी रेटिंग होती है तिरसठ एम्पेयर। इसलिए कहते हैं ये फ्यूज दो एम्पेयर से तिरसठ एम्पेयर तक के उपलब्ध होते हैं, ठीक है। अब अब कहोगे सर दोस्तों इसके ये फ्यूज जो फ्यूज घटक है ये आपको बता दें हमने तिरसठ प्लस सैंतीस परसेंट, ये तांबा और ये टिन की मिश्र धातु होती है। ये तो थे दोस्तों आपके लो वोल्टेज कार्ट्रिज फ्यूज या लघु विदारण क्षमता के कार्ट्रिज फ्यूज। अब अगला फ्यूज देखते हैं, उच्च विदारण क्षमता के कार्ट्रिज फ्यूज।